कभी कभी डरना जरूरी है। जी हां, मैं यही बोल रहा हूं जो आज तक बोलता आया हूं कि डरना मना है, लेकिन कभी कभी डरना जरूरी है। जिन्होंने समय रहते प्रॉफिट नहीं बुक किया और शेयर के हाई पे फंस गए हैं, उनको डरना जरूरी है। इस बाजार में कैपिचुलेशन नहीं हो रहा है, कचूमर बनाए दे रहा है रणबांकुरों का। बाजार गिरेगा। कब बताया? 26 अगस्त को टेलीग्राम में बताया। फ्री टेलीग्राम है, बराबर लर्निंग देता हूं कि बाजार गिरेगा, प्रॉफिट बुक कर लो। लोग नया पैसा लगा रहे थे जब मैं कह रहा था कि मुझे एफडी करानी यहां से पैसे निकाल के, और तब मैंने कहा था कि मैंने पीपीएफ में पैसा जमा किया। तो कुछ लोग हमसे कहे सर पीपीएफ में क्या रिटर्न मिलता है? आज पूछो क्या रिटर्न मिलता है। 1 लाख की एफडी आपने निकाल के 1 लाख इन्वेस्ट किया शेयर मार्केट में, और यहां से आपका शेयर 40% 30% गिर गया तो 30,000 तो ये गायब हो गए। और आप डर के अगर वो पैसा निकाल लिए तो 1 लाख में 8,000 तो वहां ब्याज मिल रहा था एफडी का, यहां तो ब्याज भी गया मूलधन भी गया। होता क्या है, ये बाजार ऐसे नहीं गिरा है, धीरे धीरे गिरा है। कैसे गिरा है? मेढक वाली कहानी सुनाई थी आपको। मेढक को गर्म पानी में डाल दो तो तुरंत निकल के भाग जाता है। जून में जो बाजार गिरा था और तुरंत रिकवरी दे दिया था, तो वहां भागने वाली जैसी स्थिति नहीं थी बनी, क्योंकि तुरंत बाजार ऊपर चला गया और जो लोग उस दिन बेच के गए उनको रिपेंट करना पड़ा, उनको पछताना पड़ा, और उसी वजह से ये रैली हुई थी इतनी लंबी। जून के बाद बाजार चला कस के। तो अभी बाजार जो गिरा वो धीरे धीरे गिरा कि भाई 25,000 नहीं टूटेगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। मुझे तो ये लग ही रहा था कि बाजार में ये जो जो लेवल तोड़ती जा रही है, बसंती नीचे आ रही है। मेढक गर्म पानी में डालोगे तुरंत उछल के बाहर निकल जाएगा। मेढक पानी में डाल के धीरे धीरे गर्म करने दो पानी को, यानी कि पानी को धीरे धीरे गर्म होने दो, तो मेढक उससे उछल के नहीं भागता। मेढक कब मर जाता है और अपनी हड्डी छोड़ देता है पता भी नहीं चलता। ये हड्डी छोड़ने वाली बात मैं उन्हीं फ्यूचर ऑप्शन और इंट्राडे वालों के लिए कर रहा हूं जिनकी छाती पे लौंग लगे हुए हैं। ये वही जनता है रणबांकुरों की जिसने YouTube और हर जगह खूब सारे पैटर्न सीखे। क्या उनसे पैटर्न?
Cup handle pattern, ascending triangle pattern और ये फ्लैग वाला पैटर्न है ना, राउंडिंग बॉटम, सारे पैटर्न सीखे और उनको कैश में अप्लाई करने की जगह फ्यूचर में अप्लाई करने लगा और बाजार अचानक गिर गया तो सारे चार्ट हो गए फेल, सारी चीजें आ गई नीचे। अब फसंत हो रही है, अब क्या करें। बबल वाला वीडियो लाया था, वो जरूर देखिएगा, 26 अगस्त को लाया था। जो जो बात उसमें कही थी, जो जो मुद्दे उठाए थे, वो सारे मुद्दे अब उठ रहे हैं। उस समय एक मुद्दा उठाया कि भैया कंपनी की अर्निंग्स ही ना बची, इस तरह से काम हो रहा है। देखा आपने सेकंड क्वार्टर में कंपनी की अर्निंग नहीं आई। अभी तो एक बैंकिंग संकट भी आना है अगर व्यवस्था ठीक नहीं रही। सरकार को बिल्कुल ध्यान देना चाहिए। सरकार अगर एक साल पहले यह ध्यान दे रही थी कि पीएसयू सेक्टर में बड़ा माल मसाला है, तो आज कहां है सरकार? आकर बोलना चाहिए, क्योंकि जनता घबराई हुई है, हम सब घबराए हुए हैं, बाजार गिर रहा है। ये किसके इशारे पे एफआईज इस तरह से बेचते जा रहे हैं? ये कौन है जो इंडिया को नीचा दिखाना चाह रहा है? ये कौन है जो इंडिया की प्रगति विकास उसको हजम नहीं हो रहा था? कोई तो है जो मोदी जी को भी डाउन करना चाह रहा, सरकार को भी नीचा दिखाना चाह रहा, बाजार को भी गिरा रहा है। क्योंकि हम लोग की तो विकास दर 7.2 थी, तो बाजार कैसे गिर रहा है? अगर 7.2 विकास दर है, जीएसटी के अच्छे आंकड़े आ रहे हैं, तो कंपनी की अर्निंग्स क्यों नहीं आ रही है? इतनी महंगाई क्यों है? रिटेल की तो छोड़ो, जो SHARE BAZAAR का आम आदमी इतना क्यों करा रहा है? तो जाहिर सी बात है कुछ विदेशी ताकतें हैं इसमें जो हमारी सरकार को नीचा दिखाना चाहती हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर को नीचा दिखाना चाहती हैं। अच्छा, इत्तेफाकन कहो, सौभाग्यवश कहो, दुर्भाग्यवश कहो कि चुनाव का ही सिलसिला नहीं खत्म हो रहा है। पहले सेंट्रल के चुनाव थे, इसके बाद बरसात का मौसम आ गया, तो इस समय कुछ ज्यादा, और बजट भी अभी आया था, तो बहुत ज्यादा हमें लगता है सरकार खर्चा भी नहीं कर पाई है जो उसने प्लान किया था पूरे साल का पैसा खर्च करने के लिए, उतना खर्च भी नहीं कर पाई अभी। और साथ में एक चीज और हुई कि भैया हरियाणा के भी चुनाव हैं, महाराष्ट्र के भी चुनाव हैं, तो सरकार को चुनाव में भी ध्यान देना, सारे मंत्री वहां पे लगे हुए हैं, वो भी जरूरी है, क्योंकि देश में एक वर्चस्व तो कायम करना ही चाहिए सरकार को, ये अच्छी बात है। इस चक्कर में तो नहीं कहीं SHARE BAZAAR पे और आम जनता पे ध्यान नहीं दिया गया, कंपनी की अर्निंग्स गड़बड़ हो गई। अब ये कुछ समझ में नहीं आई बात कि क्या गड़बड़ हो रहा है, या ये trump जो आया है, देखिए टेलीग्राम पे मैंने ये भी लिखा था कि trump रायता फैलाएगा, देखिए उसने रायता फैलाना शुरू कर दिया जबकि अभी शपथ नहीं ली है, और हमको तो लग रहा है शपथ ले पाएगा कि नहीं ले पाएगा, क्योंकि उनका अपना इंटरनली मैटर कुछ चलता रहता है। अभी तो फाइनल शपथ लेनी है उनको, शायद जनवरी में लेनी है, तब और वो कुछ ना कुछ करेंगे।
बाकी आप सब वीडियो में सुन ही चुके होंगे कि अमेरिकन फर्स्ट वाली पॉलिसी है उनकी, तो इंडिया का वो क्या भला करेंगे, पहले वो अपने देश का भला करेंगे। इंडिया को तो खुद ही सोचना पड़ेगा। एक शेयर मार्केट ही था जो इंडिया की नाक ऊंची किए था, वो भी गिर पड़ा है इतना, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि पूरा रिवर्सल हो गया है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि शायद बसंती 22,800 तक जा सकती है, शायद वहां बॉटम बना है। वैसे मैं एक दिन पहले भी अभी बोला था कि बॉटम शायद 23,800 हो गया है, फिर मुझे लगा कि यार 23,800 नहीं, शायद आज बॉटम बन गया हो बाईस हजार पांच, तेईस हजार पांच सौ पे, लेकिन ये भी कुछ पक्की बात नहीं चल रही है। दूसरा एक चीज आपसे मैं पूछता हूं कि शेयर मार्केट, शेयर मार्केट में आप अपना पोर्टफोलियो से नजर मिला पा रहे हो कि नहीं? अगर अपने गिरे हुए लाल पोर्टफोलियो में अपना लॉस नहीं देख पा रहे हो आंखों में आंखें डाल के, तो आप शेयर मार्केट के लिए नहीं बने। आपके दिल में घबराहट है, आपको बैंक में एफडी करानी चाहिए थी, आप गलत जगह आ गए हो। ये बहुत लोगों को आगे आने वाले समय में और अभी पता चल रहा होगा कि वो शेयर मार्केट में गलत आ गए हैं। देखिए अभी तो समझा बुझा के बाजार बढ़ भी जाएगा। और एक बोल्ड मेरा स्टेटमेंट, ईटीएफ में गिरावट जब होगी तो ईटीएफ भी स्टॉक की तरह, शेयर्स की तरह 30-30 40% गिरेंगे। यही एक्सचेंज ट्रेडेड फंड आपके सामने, आप कहेंगे ये क्या हो गया, और अगर अभी नहीं गिरे तो अगले साल में जब बनेगी बात तो गिरावट होगी। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है जो 2025 वाली गिरावट थी, आज एक फॉलोअर कह भी रहा था, कहे सर अभी तो नहीं शुरू हो गई वो गिरावट। ये आप लोग क्यों भूल जाते हो कि 20,800 19,000 से लास्ट ईयर से मार्केट चला, 6,000 पॉइंट 7,000 पॉइंट चला। इतना जब चला तब आपको बिल्कुल होश नहीं आया कि प्रॉफिट बुक करना है, तब आप बेहोश थे बिल्कुल। अब आज जब बाजार गिर गया तो दैया तौबा मचाए हुए हो, क्या करें? अब लॉस में कटोगे कई जगह तो अगर घबराओगे। इसलिए कहता हूं डरना जरूरी है। उनको डरना जरूरी है जो प्रॉफिट सही समय पे नहीं बुक करते, उनको डरना जरूरी है जो फ्यूचर ऑप्शन में पोजीशन बनाए अभी भी बैठे हैं, अभी भी नहीं काटे हैं। अब क्या कटेगी जब लॉस इतना हो गया? अब तो पूरा ही सब कुछ साफ होगा धड़ल्ले से, धड़ल्ले से नहीं धड़े से। असल में मैं आपको बार बार एक चीज समझाता हूं तो आपको लगता है कि ये सब मजाक हो रहा है। 2007 में हम भी फ्यूचर में फंसे थे, हमने भी अपनी कहानी बताई। अगर वो चीज मैं एक्सपीरियंस करके आया हूं और आज कह रहा हूं कि गलत है तो सही कैसे हो सकती है? और सही हो सकती है तो आप लोगों ने टेक्निकल की और फंडामेंटल की सारी पढ़ाई यूट्यूब और सारे साइटों से कर ली है।
तो भैया परीक्षा देने का समय आया, दो परीक्षा, पेपर पास करो, बाजार गिरा है, सामना करो इस सिचुएशन का। यार जब सारी दुनिया को पता है कि बैलेंस शीट और सारा प्रॉफिट लॉस और सारी चीजें साइट्स में मिल जाती हैं, वेबसाइट आजकल है, सारा डेटा आसानी से मिल जाता है, सारा टेक्निकल पढ़ाने पढ़ने वाले हैं, तो बाजार के जो महारथी हैं उनको भी तो पता है कि पूरी जनता पढ़ रही है, कैंडल और प्राइस एक्शन में महारत हासिल कर रही है। तो जब हासिल कर रही है तो उन्होंने पहना दिया कि बनो महारथी, बनो बाहुबली। सिर्फ यहां पे लॉन्ग टर्म वाले, थोड़ा बहुत स्विंग ट्रेड वाले और कैश वाले ही बचेंगे, या म्यूचुअल फंड के थ्रू जाओ, बाकी यहां कोई बचत नहीं है। इतना इजी मनी नहीं देता है शेयर मार्केट में। बराबर बता रहा था जुलाई में कि यार भैया मार्केट बहुत बढ़ गया है तेजी से, प्रॉफिट बुक करो। एक आध शेयर तो रेलवे के थे जिनमें मैंने बराबर कहा कि ये दोबारा देखो नीचे आया था फिर ऊपर जा रहा है, इनमें प्रॉफिट बुक कर दो समय से। नहीं बुक किया प्रॉफिट आपने। आप सोचे तो ऐसे ही होता है, ऐसे नहीं होता है। राजा भैया की बात कही थी 72, अब सब टीवी में बोल रहे हैं, हर चीज टेलीग्राम में दो महीने पहले, एक महीने पहले बता देता हूं। बाकी आपकी मर्जी है कि आप किस तरह से काम करोगे। दूसरा, अभी पब्लिक को, रिटेल को, रणबांकुरों को डर नहीं लग रहा है क्योंकि मेढक वाली स्थिति है, है ना। अभी एक आस है कि मार्केट रिकवर कर जाएगा, और जब तक ये आस है ये बाजार रिकवरी नहीं देगा। बड़ी समस्या है, आपकी आशा तोड़ देगी। जैसे बाजार और बसंती आपकी आशा तोड़ेगी, आपने कोई गलती की, वो आपके गलती करने का इंतजार कर रहा है, डेटा देख लेगा, निकल जाएगा। आज एफ आई का डेटा देखो, वो पच्चीस सौ करोड़ का और डी आई छह हजार करोड़ का खरीदे। किसका माल खरीद लिए डी आई? एफ आई के अलावा कौन वो महानुभाव थे जो डर के मारे माल बेच गए और डी आई ने खरीद लिया? क्या भूत ऊत बेच गए क्या, या कहीं पड़ुआ पा गए माल डी आई? किसका माल बिक गया? यही सब फालतू काम होना है। ऊपर में अच्छे में बेचा नहीं, रेट टू रेट और लॉस में बेचो, यही सीखो, यही लर्निंग है। इतने दिन से हम ANAND BHAAV होके, इतने दिन से हम आपको चार साल से यही सिखा रहे हैं कि सौदा आप खरीदिए फायदे के लिए और बेच दीजिए लॉस में, हैं? क्या कर सकते हैं? जहां तक एफ आई, एच एन आई और बड़े लोगों की बात करते हो तो वो लोग बहुत स्मार्ट हैं।
सौदे को गिरा दिया, आज दमानी वाली जी बात अब सही हो रही है। लार्ज कैप भी गिर गए, मिड कैप भी गिर गए, स्मॉल कैप भी गिर गए, सब 25-25% गिर गए। तो बस 25% इसके लॉस को हटा के और ये वाला माल खरीद लो लार्ज कैप वाला, मिड कैप स्मॉल कैप थोड़ा सा बेच के और लार्ज कैप को भी वहां तक गिराए उसको खरीद लो। इसका जब मार्केट बढ़े तो लार्ज कैप वाले बढ़ जाएंगे। और ये कहो यहीं सोता गोता लगाए बैठे रहे। तब कहने का मतलब चीजों को बराबरी पे लाया जाता है जब सौदे बदले जाते हैं तो खराब सौदों को हटा दिया जाता है। वो पैनी वैनी शेयर कहां गए, वो विंड एनर्जी वाले, पंखा पंखी वाले, सबकी भाव बन गई है। अब आप गलती करेंगे फिर वो बढ़ेगा तो आप कहेंगे अरे गलती करके बेच गए नीचे, फिर वो ऊपर जाके बढ़ेगा वहां खरीद लेंगे। यही सब होना है। रिन्यूएबल एनर्जी की वाट लगने वाली है, ये trump साहब ने इशारा कर दिया है। समझ लीजिए कि क्या कहानी है। ईवी की लगने वाली, सब लगना ही है काम। ईवी का तो हमने पिछले साल बोल दिया था कि सब है सब धोखा है यार गुरु। ईवी ईवी थीम सबसे बड़ी वाली थीम है, फंसाएगी। तो अगर पोर्टफोलियो से आंख चुरा रहे हो, उसको मारे डर के देख नहीं पा रहे हो, तो इसका मतलब अभी कमजोर हो, शेयर मार्केट में लालच की वजह से आ गए थे। दूसरा, बड़ी कड़वी बात है लेकिन ये सही बात है कि ये बाजार फ्यूचर ऑप्शन की वॉल्यूम से ही चलता है, कैश की वॉल्यूम ना के बराबर होती है। और फ्यूचर ऑप्शन पे ही आज कई तरह के डेरिवेटिव्स को बंद कर दिया गया, जो कई तरह के वीकली चलते थे उन्हें बंद कर दिया गया, उसका भी एक असर दिख रहा है, सेबी ने बंद करवा दिया ना। अब सेंसेक्स का मतलब बीएसई और एनएसई का एक एक वीकली रहेगा सिर्फ, बाकी सब बंद कर दिए गए, बाकी सब मंथली रहेगा अब एक एक। तो वीकली वाला जब खत्म हुआ है तो उसका भी असर आ रहा है। आदमी को लग रहा था तब देख लेंगे, वो सब सारी पोजीशन सबकी फंसी होंगी, उनको कटना ही था आज, उस वजह से मार्जिन कॉल हुई होगी। लेकिन अब बाजार में क्या करें? बाजार में कुछ ना करें, कैश हो तो थोड़ा थोड़ा खरीदारी शुरू करें, सिप करें, हनुमान चालीसा करें, और जिनके म्यूचुअल फंड की सिप चल रही है उसको ना बंद करें, क्योंकि आखिरी घात अभी नहीं। इस बार बाजार अगर भगवान की कृपा से रिकवर भी हो गया तो अगले साल या उसके अगले साल ये हो सकता है कि रिटेल आपको एक बार एसआईपी बंद करती हुई नजर आए। ये सिप के फ्लो का ही खेल था ना। ये टीवी के भगवान और इधर के शेयर मार्केट के भगवान कहते हैं एसआईपी जरूरी है, म्यूचुअल फंड सही है, करते रहो, कहीं ना कहीं तो फंसा लेंगे ऊपर, उनको तो चाहिए पैसा, उनका काम चल रहा है, वो फिर रोक के अपना खरीदें चाहे बढ़ के खरीदें।
यहां पैसा इतना आसानी से नहीं कमेगा। और जो लोग कैश में बैठे हैं वो बैठे रहें आराम से, रेट आ जाएंगे। अगर तुमने शेयर अच्छे खरीदे हैं, आज ही तो ये परीक्षा हो रही कि तुमने शेयर कौन सा अपने पोर्टफोलियो में डाला था। पैनी शेयर खरीदे थे, अच्छे शेयर खरीदे थे, कौन से शेयर खरीदे थे? जब अच्छे शेयर्स की ठुकाई हुई जा रही, जिनके रिजल्ट अच्छे आए, तो पैनी शेयर की तो कोई बिसाते नहीं है। अच्छी फंडामेंटल वाली जो कंपनी खरीदोगे उनमें इन्वेस्टेड रहोगे, और अगर उनमें कन्विक्शन है तो उनमें एवरेज भी करो, कोई दिक्कत नहीं है एवरेज करने में। अगर आपको कंपनी अच्छी लगती है एवरेज करिए नीचे। अब रेट आ गया एवरेज करने का, 10-20% नीचे गिरने पे एवरेज करना हो तो करिए, लेकिन अगर आपको विश्वास हो उस कंपनी और कैश में लेके बैठ जाइए, एक आध साल में सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन अभी आज तक जो बाजार जिस तरह से गिरा है तो कुछ सेंटीमेंट्स गड़बड़ा गए हैं। ऐसा लग रहा है कि रिकवरी में या शेयर्स के रेट आने में, देखो पोर्टफोलियो रिकवर होने में टाइम लग जाएगा, भले मार्केट बढ़ जाए। ये हमने आपसे अगस्त में भी बोला था कि भले बाजार, और हमने ये बोला था उस समय भी लोग कह रहे थे 22,000 आएगी बसंती, हमने कहा था 22,000 बाद में आएगी, पहले 26,000 जाएगी, और 26,000 गई। अब भले 22,000 आ जाए वो एक अलग बात है, 22,800 या कुछ। और तब भी ये बोला था कि बसंती जाएगी लेकिन आपका पोर्टफोलियो नहीं बढ़ के देगा। आप जिन पीएसयू रेलवे डिफेंस में ट्रैप हो गए हैं उनके रेट नहीं आने अभी 6 महीने, और रेट अगर आने हैं तो सरकार को आना पड़ेगा, गवर्नमेंट को, जैसे पहले आई थी। अगर गवर्नमेंट पहले विश्वास दिलाने आई थी कि हमारे पीएसयू सेक्टर अच्छे हैं तो आज भी तो दिलाए, नहीं तो यार ये तो चीटिंग है। आपके विश्वास पे हमने शेयर खरीद लिया, अब शेयर गिर गए, हम क्या करें बताइए, क्या करें? तो विश्वास दिलाने किसी को तो आना ही पड़ेगा ना। हमें तो लगता है पहले की जो सरकारें थी उनके जो एफएम साहब होते थे वो आ जाते थे बीच बीच में, लेकिन उनकी अलग बदमाशी चलती थी। तो इस बार भी एफएम साहब को आके थोड़ा सा तो ढांढस बनाना ही चाहिए यार। पब्लिक कहीं पैसा नहीं कमा पा रही थी तो शेयर मार्केट में आई, उसको कहीं अपने पैसे का रिटर्न ही नहीं मिल रहा था, महंगाई से लड़ ही नहीं पा रही थी, तो शेयर मार्केट में आई। शेयर मार्केट में आई तो सर मुंडाते ही ओले पड़ गए, बेचारी समझे नहीं पाई कि यहां कैसे काम करना है। एक दो साल तो खूब अच्छा पैसा मिला कोरोना के बाद, फिर एक बार 2022-21 में पिटाई हो गई थी, अभी अभी फिर 2024 में पिटाई हुई जा रही है। वो समझे नहीं पा रही बाजार का क्या है। लालच और डर और खासकर जब ये पैसे के मामले में हो तो ये आपके डिसीजन लेने की क्षमता पे प्रहार करता है। आप सही निर्णय नहीं ले पाते हैं अगर इनके दबाव में, लालच और डर के दबाव में। अब बाजार में कुछ नहीं कर सकते हो, कैश में बैठे हो तो बैठे रहो, जो शेयर हैं उनको रखे रहो। अब पैनिक में बेचने का कोई मतलब नहीं है अगर पहले नहीं बेचा। आज के लिए इतना ही, फिर अगली बात अगले वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, शब्बा खैर। मन हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, मन ना हो तो कोई जरूरत नहीं है।